महा भारत में ये प्रसिद्ध है कि युद्ध के वक्त करश्ण जी को भी एक बार अपनी युद्ध भूमी से हट करके बहुत दूर जाना पड़ा जिसके कारण उनका नाम रण छोड दास पड़ गया एक नाम करश्ण जी का रण छोड दास भी है लेकिन आपके बारे में ये कैसे प्रसिद्ध है कि आप सेल्फ अनब्रेकबल कमिटमेंट करते हैं कि एक बार आप कुछ सोच लेते हैं फिर आप उससे जीवन में आज तक नहीं पलटे तो वोने नहीं पलटने के पीछे जो आपकी इक्षा सकती है वो आप कहां से लाते हैं लेकिए इसके पीछे दो कारण एक तो मेरे सामने जब भी किसी प्रिकार की चुनोती आती मैं गुरुदेव का इसमरन करता हूँ उनसे मुझे बहुत बड़ी प्रेज़ा मिता है दूसरी बात मैं हमेशा सकारात मक्सूसता हूँ इनसे मेरा आत्मिश्वास बढ़ता है इसलिए मेरा एक सिध्धान्त है प्रियास से पहले कभी हार नहीं मानना चाहिए और ऐसा आशिरबात गुरुदेव का मुझे पर फला है कि बड़ी बड़ी चुनोतियों को हमने बहुत आसानी से पाज़ किया है और कई बार ऐसा भी प्रशंग मेरे जीवने में आया है कि ऐसा लगा कि अब बड़ी दुबधाय साहित फसने की बात होगी लेकिन गुरु आशिरबात से उससे भी बहुत आसानी से ने करें